यस अर्श बताइए।
हेलो सर, मैंने पूछना था जैसे बिजनेस रिस्क होता है, ऑपरेटिंग रिस्क होता है, उनमें डिफरेंस क्या होता है दोनों में?
इसका प्रॉपर थ्योरी मैं प्रोवाइड कर दूंगा, ये थ्योरी क्या है। बेसिकली बिजनेस रिस्क तो आपका ओवरऑल हो गया, मतलब आपका डेट से भी रिस्क हो गया या सभी से हो गया। और ऑपरेटिंग के अंदर क्या होता है कि सिर्फ ऑपरेटिंग वाले पार्ट से जो आपका रिस्क आएगा, इसका सबसे इंपॉर्टेंट इसका सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक इसी में से मान के चलो आपके इस बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दो टॉपिक करने के बाद ना इस चैप्टर में सिर्फ प्रैक्टिस बच जाता है फिर आज वाले टॉपिक को करने के बाद। सर क्या सीखेंगे हम? Overall cost of capital, overall cost of capital. अब ओवरऑल cost of capital को क्या बोल सकते हैं हम? Weighted average cost of capital, W A C C, और क्या बोल सकते हैं हम? के ओ, स्मॉल ओ है यहाँ पे, के ओ क्या है हमारा? स्मॉल ओ है, दैट इज आपका, अरे सर इसके अंदर दो मेथड्स हैं, इसमें दो मेथड्स हैं सर। दो मेथड कौन से हैं? Method number one using book value और एक है यूजिंग मार्केट वैल्यू, एक है यूजिंग मार्केट वैल्यू। सर अब ये बुक बुक वैल्यू या मार्केट वैल्यू क्या है? पहले मैं आपको बुक वैल्यू का सिखाऊंगा, फिर मार्केट वैल्यू का बताएंगे हम, ठीक है ना। पहले हम बुक वैल्यू का अच्छे से दो तीन सवाल जो भी बनते हैं वो करेंगे। अगली क्लास का कॉन्सेप्ट रहेगा हमारा मार्केट वैल्यू का, ठीक है। अब ऐसे सिचुएशन में।
अब इसके भी ना करने के दो तरीके हैं, लेकिन मैं सिंपल वाला मेथड फॉलो करूंगा जिससे आपको आसानी हो। मैं दूसरे वाला जब खत्म होगा ना, जैसे बुक में करते हैं, वो दूसरा बाद में बता दूंगा, देखो ऐसे ऐसे किया हुआ है, बाकी आपको ये फॉलो करना है, आंसर एग्जैक्टली सेम आता है, कोई फर्क नहीं पड़ता, और दोनों मेथड वैलिड है, हमारे बुक में भी गिवन है। इसके लिए एक फॉर्मेट बना लेते हैं हम। डब्ल्यू ए ये किस पे है आपका, बुक वैल्यू पे। यहां, यहां पे हम लिखेंगे फंड और पर्टिकुलर लिख दिया, यहां पे लिखेंगे फंड, यहां पे लिखेंगे कॉस्ट और यहां लिखेंगे प्रोडक्ट। समझाने के लिए अगर मैं लिखूं तो मैं इसका नाम दे देता हूं ए, इसका नाम दे देता हूं बी, और अगर आप बोलते हैं सर इसका नाम दे दो तो मैं इसका नाम दे देता हूं, मैं इसका नाम दे देते हैं ए इंटू में बी। प्रोडक्ट का मतलब यही होता है, है ना। सबसे पहले आपका सोर्स, बेसिकली हमारे पास cost of capital में तीन चीजें थी, याद होगा, तो यहां पे आएगा इक्विटी शेयर कैपिटल, और जो भी अमाउंट जितने रुपए का होगा यहाँ पे लिख लेंगे। जैसे कि आ, दस रुपए फेस वैल्यू है और एक लाख इक्विटी शेयर है, तो दस रुपए इंटू एक लाख दस लाख आ जाएगा, तो वो अमाउंट यहाँ आ जाएगा। एक यहाँ पे रिटेन अर्निंग भी आएगा, हम क्वेश्चन के बीच में बात करेंगे, हालांकि रिटेन अर्निंग हमने जिस बच्चे ने लीवरेज करा हुआ है, लीवरेज के टाइम पे, इसलिए मैंने लीवरेज चैप्टर कराया था क्योंकि उसके अंदर इसका पॉइंट रेफरेंस आएगा। तो रिटेन अर्निंग क्या होता है, जो हम डिविडेंड देते टाइम पे जितना हिस्सा बचा लेते हैं उसको रिटेन अर्निंग बोलते हैं, जितना हिस्सा पेड कर देते हैं उसको क्या बोलते हैं हम, डिविडेंड बोलते हैं, ठीक है। तो रिटेन अर्निंग जो अमाउंट दे रखा हो सवाल में। इसके बाद आ जाएगा आपका प्रेफरेंस शेयर, जो भी परसेंटेज है प्रेफरेंस शेयर।
इसके बाद आ जाएगा आपका डिबेंचर, और जहाँ मैं डिबेंचर लिख रहा हूँ ना तो वो आप सारी चीजें मान लीजिए, डिबेंचर भी हो सकता है, बॉन्ड भी हो सकता है, और क्या हो सकता है सर, डिबेंचर बॉन्ड लोन भी हो सकता है, तीनों चीजें वहाँ पे कंसिडर, ठीक है। अब हमें क्या करना है, कॉस्ट। कॉस्ट के अंदर इक्विटी के लिए क्या निकाला था आपने, बताइए, इक्विटी के लिए क्या कॉस्ट निकाला था, याद है कुछ? इक्विटी के लिए क्या निकाला था बताओ, इक्विटी का कॉस्ट को क्या नाम दिया था? कह रहे हैं अरे क्या के ई कहते हैं। यहाँ पे के ई का जो भी परसेंटेज आएगा, सपोज करो दस परसेंट आया तो जीरो पॉइंट वन लिखना है, ठीक है। अभी हम क्वेश्चन भी देखेंगे, इसके लिए भी के ई आएगा, इस बात को ध्यान रखिए, रिटेन, इसको हम आगे मार्केट वैल्यू में बड़े अच्छे से समझने वाले हैं इस पॉइंट को, ठीक है। इसके लिए क्या आएगा हमारा और इसके लिए क्या आएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके एक अमाउंट जनरेट हो जाएगा हमारा, इन दोनों को करके एक अमाउंट जनरेट होगा। अब टोटल करेंगे हम सर, किस किस को टोटल करेंगे, एक इस अमाउंट को भी टोटल करेंगे और इस अमाउंट को भी, एक ये टोटल होगा और एक ये टोटल होगा। आप थोड़ा सा ना स्टैट्स को याद करिए, अभी तो कुछ बच्चे पढ़ भी रहे होंगे स्टैट्स। स्टैट्स में आपका एक आ, सीरीज होता था जिसके अंदर हम sigma F X divided by sigma X करते थे टोटल करके, ठीक है ना। सेम फॉर्मूला यहाँ अप्लाई कर रहा हूं मैं। इसके करने के दो तरीके हैं, ध्यान से सुन लीजिएगा। बुक के अंदर दूसरे मेथड से कुछ क्वेश्चंस किया हुआ है, कुछ क्वेश्चंस इस मेथड से किया हुआ है। मैं सारे क्वेश्चंस इसी मेथड से करूँगा, दूसरे मेथड को लास्ट क्लास में समझा दूँगा, देखो ऐसे भी हो सकता है। तो अब फॉर्मूला क्या है हमारा, W A C C is equal to, इसका मतलब क्या होता है टोटल, सिग्मा का मतलब क्या होता है टोटल, टोटल क्या करना है हमें, product divided by sigma fund को कर देंगे टोटल और इनटू में हंड्रेड।
ये एक वेट कर देगा, वेटेड एवरेज। आपने कहीं ना कहीं गुडविल अगर निकालना सीखा हो तो गुडविल में भी सेमेस्टर टू के अंदर वेटेड एवरेज में ये करा था आपने इस काम को। तो इससे जो भी निकल के आएगा, क्या निकल के आएगा, ओवरऑल cost of capital. इसको डब्ल्यू ए सी सी के जगह पे के ओ भी बोला जा सकता है। कई बार क्वेश्चन ये भी बोल देगा कि find out cost of capital, तो आप समझ जाइएगा कि ये पूरा आपका पूछ रहा है, ना कि सिर्फ एक पॉइंट पूछ रहा है आपसे, ठीक है ना। तो चलिए सर, यहाँ तक मैंने ये फॉर्मूला लिखा, बड़ा सिंपल है। जितने शेयर्स के फंड होंगे, कॉस्ट निकालना आता है हमें, हमने हर कंपोनेंट्स के कॉस्ट निकालना सीख लिया है, टोटल मल्टीप्लाई और हमारा रिजल्ट आ जाएगा। सेम प्रोसेस मार्केट वैल्यू में होगा, लेकिन मार्केट वैल्यू को हम अगली क्लास में कवर करने वाले हैं। तो एक क्वेश्चन इस बेस पे हो जाए तो समझ में आएगा। पहले यहाँ तक देखिए, क्लियर है सारी चीजें। Cost of equity is equal to K, बिल्कुल सही बात। चलिए एक क्वेश्चन आपके सामने है, ये क्या कहता है क्वेश्चन में, कहता है Satija company has a following capital structure जुलाई पंद्रह में। ठीक है सर, इसके पास देखिए नंबर ऑफ इक्विटी है कितने हैं, चार लाख, और इसको अमाउंट के टर्म्स में आपको दे दिया है। तो हमें तो अमाउंट चाहिए होता है, नंबर का कोई लेना देना नहीं है हमारा, तो अमाउंट दे दिया है। तो आप अगर कोई पूछ ले कि बताओ एक शेयर कितने का है, ये तो बच्चों वाला सवाल हो गया, आपको पता ही है। आठ लाख को, अस्सी लाख को डिवाइड चार लाख से करोगे तो एक शेयर का है, और क्या कहीं रोल है नहीं इसका। कहता है प्रेफरेंस शेयर कितने का है हमारा सर, ये फंड दे रखा है और डिबेंचर भी दे रखा है। चलिए sir, there are a company currently sell पच्चीस रुपए का आपका करंटली सेल कर रहा है क्या शेयर्स, तो इसका मतलब ये जो आपको दे रखा है दैट इज पी जीरो हो गया ना आपका, ये है कि नहीं, market price of equity P zero है। It is expected that company will pay to, तो ये क्या हो गया बताओ, दो रुपए विल पे डिविडेंड, तो ये कौन सा डिविडेंड है, डी वन है या डी जीरो है, डी वन हो जाएगा क्योंकि फ्यूचर में पेड करेगा। Share which growth rate seven percent, यानी ग्रोथ क्या है हमारा सेवन परसेंट फॉर एवर के लिए। अज्यूम टैक्स रेट थर्टी परसेंट है हमारा। You are required to compute weighted average cost of capital on existing capital structure. तो जो हमें कैपिटल में डिफरेंट डिफरेंट टोटल कैपिटल जो दे रखा है ना, हमें कितने का दे रखा है सर, एक करोड़ साठ लाख का। इसके अंदर कुछ इक्विटी है, कुछ डिबेंचर है, कुछ आपका प्रेफरेंस शेयर है, दैट इज कैपिटल स्ट्रक्चर। तो हमें सबसे पहले फॉर्मेट को अगर मैं बनाऊं यहाँ पे आपके लिए, जो अभी बनाया था मैंने, same as it is format बना लेते हैं आपके लिए।
ये प्रोडक्ट हो गया, ये कॉस्ट हो गया, ये फंड हो गया, ठीक है। ऊपर लिख लेते हैं W A C C, W A C C. चलिए सर, यहां पे क्या है हमारा equity share capital, short form use कर रहा हूं मैं। इसके बाद प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, आपने एग्जाम में पूरा फॉर्म यूज करना है। इसके बाद डिबेंचर, क्योंकि मैं चाह रहा हूं कि मैं यहीं पे दोनों पार्ट करके दिखाऊं मैं। सर इक्विटी शेयर कैपिटल दे रखा है आपको क्वेश्चन में 80 लाख, और प्रेफरेंस शेयर दे रखा है क्वेश्चन में 20 लाख, और डिबेंचर दे रखा है आपको 60 लाख, और इसका टोटल भी दे रखा है इनफैक्ट आपको 160 लाख। अब हमें ये क्या है, फंड है। अब इसके बाद हमें क्या चाहिए, कॉस्ट। अब सर कॉस्ट का मतलब क्या है, केई केडी। अब केई हमें निकालना पड़ेगा, केडी भी हमें निकालना पड़ेगा और केपी भी हमें निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम क्या निकाल लें, यहां से निकालते हैं, इधर हम फॉर्मूला कर लेंगे। तो सबसे पहले केई निकाल लेते हैं सर। केई क्या है हमारा sir, D one divided by P zero और प्लस में जी और मल्टीप्लाई। बच्चे बोलते हैं सर आप 100 नहीं करते हो, तो मैंने कर दिया ये लो। अब डी वन क्वेश्चन के अंदर सवाल में मैंने लिख दिया था, ये 2 है हमारा डी वन, तो 2 आ गया, और पी जीरो क्वेश्चन में है 25, और मल्टी प्लस में जी दे रखा था क्वेश्चन में फॉर एवर 0.07 और मल्टीप्लाई 100। बताइए क्या आया आंसर, बताइए क्या आया आंसर। डिस्प्ले ब्लर, आप एक बार सेटिंग चेक कर लो, मेरे पास क्लियर शो हो रहा है यहाँ पे दोनों डिस्प्ले पे, आप एक बार सेटिंग चेक कर लो। पंद्रह परसेंट बच्चों ने जवाब दे दिया, सभी ने पंद्रह परसेंट, तो ये आ गया हमारा फिफ्टीन परसेंट। ठीक है, कितने आ गए? अब फिफ्टीन परसेंट है तो इसको यहां यूज कर लेंगे जीरो पॉइंट वन फाइव। ठीक है, पंद्रह परसेंट को सॉल्व करोगे तो जीरो पॉइंट वन फाइव ही आना है। अब हमें इसके लिए केपी की जरूरत पड़ेगी, तो केपी भी निकाल लेते हैं। तो सर केपी कैसे निकालते हैं? ऑलवेज ना क्वेश्चन में 90% चांसेस रहता है कि केपी सेम रेट आता है, क्योंकि सीडीटी रहा नहीं अब। तो KP is equal to D divided by NP into में 100, और आपको देखो प्रेफरेंस शेयर दे रखा है 10, अब मान लो 100 रुपए का एक होगा तो 10 डिवाइडेड बाय नेट प्रोसीड 100 इंटू में 100, तो देखो ये 10% ही आ गया अल्टीमेटली, तो ये आ गया 0.1।
देखिए ये आ गया जीरो पॉइंट वन, ठीक है। अगले पॉइंट पे चलते हैं, हमारा डिबेंचर की बात कर रहा है, तो डिबेंचर के लिए टैक्स यूज होना है, तो अब मैं क्या निकाल लूं यहाँ पे सर, केडी, और डिबेंचर भी आपका इररिडीमेबल है, तो केडी का फॉर्मूला क्या होगा, केडी इंटरेस्ट वन माइनस में टी डिवाइडेड बाय एनपी इंटू में हंड्रेड। सर इंटरेस्ट क्या होगा, रेट दे रखा है आपको कितना, दस परसेंट, सौ रुपए का एक मान लो तो दस रुपए, one minus T zero, T tax दे रखा है जीरो पॉइंट थ्री और डिवाइडेड बाय एनपी कुछ भी नहीं दे रखा, फ्लोटेशन कॉस्ट वगैरह नहीं दे रखा, तो कितने मान लोगे सर, सौ रुपए का ही रहेगा इंटू में हंड्रेड, तो कितने आ गए ये सेवन परसेंट, बच्चों ने निकाल के दिखा भी दिया सेवन परसेंट, ठीक है। अब सर ये भी पता चल गया हमें, मैं स्टेप बाय स्टेप कर रहा हूं, और ये क्वेश्चन पंद्रह नंबर का आता है और बीस नंबर का भी आ सकता है इस टाइप का क्वेश्चन। मैंने पहले ही कहा financial management आपको अगर आप समझ लेते हो तो कुछ भी नहीं है, पेपर दो से ढाई घंटे में हो जाता है। नहीं समझते हो तो फिर आप इसमें कोई भी अपना लॉजिक नहीं लगा सकते। चलिए सर, ये नहीं साथ ही आएगा, अब एक बार और निकालो। आइए चलिए, अब देखिए W A C C, W A C C में क्या आएगा, डब्ल्यू ए सी सी में सर डब्ल्यू ए सी सी में आएगा सिग्मा और ये प्रोडक्ट आएगा, तो पहले प्रोडक्ट चाहिए, तो पंद्रह इंटू आठ तो कितने होंगे, एक लाख बीस हजार, एक लाख बीस हजार। और बताइए कितने बच्चों का सेवन के अलावा आ रहा है। अब देखिए इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, बीस हजार, दो लाख आएगा बीस लाख को, इसको पहले का बारह लाख है तो इसका दो लाख, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो सात तिरसठ छह तीस या तिरसठ हजार, तिरसठ हजार होगा। देखो अच्छा चार बीस होगा ये, चार बीस। अब ऐड कर लेते हैं बारह लाख, दो लाख, चार बीस, अठारह लाख। तो sigma product divided by sigma fund, और इसको ए और बी एफ एक्स कर सकते हो। इसको आप वैसे ही मान लो, एक्स मान लो, इसको एफ मान लो, इसको एफ एक्स कर लो, जैसे मान सकते हो आप, ठीक है। ये है हमारा अठारह लाख बीस हजार डिवाइडेड बाय एक सौ साठ लाख इंटू में हंड्रेड, ये आ गया eleven point three seven five, ये आंसर आ गया। और दैट इज के ओ भी बोला जा सकता है इसको। आप चेक करिए आंसर, ठीक है। अब कई बार ना आंसर में ना थोड़ा बहुत फर्क आ सकता है, जैसे 11.375 आ रहा है, 11.377 आ सकता है, 11 पॉइंट आपका 71 आ सकता है, ऐसे पॉइंट कुछ का फर्क हो सकता है। आप बुक में चेक करोगे तो देखो दूसरे मेथड से करा हुआ है, सेम मेथड किया हुआ है बुक वालों ने। बुक वालों ने इस क्वेश्चन को अपने दूसरे तरीके से करा होगा, लेकिन अगर आपको ये मेथड समझ में आ रहा है तो यही बढ़िया हमारे लिए। डब्ल्यू ए सी सी पैंतीस परसेंट नहीं आएगा कनक, 11.37% आएगा, 35% नहीं है, 35% गलत निकला है आपका। बच्चों ने निकाल दिया, तरंग ने निकाल दिया, अविका का आ गया, कनक का आ गया, कनक का गलत आया था। मिटुल का बयालीस लेना है चार, ठीक है, हाँ बयालीस लाख नहीं है, चार लाख बीस हजार होगा अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो। अंजलि सही, आकृति सही, अर्श सही, इकरा सही, अंशु का भी सही है। आप बताइए पहले यहां तक, रणदीप का भी आ गया, सभी बच्चों का लगभग लगभग एकदम सही आंसर आ गया है। सही, रेनू का सही, अनिरुद्ध का सही है, अर्शिन, हैंड्रिज अभी लेंगे, हैंड्रिज का भी लेंगे खत्म करने के बाद इसको।
देखिए अगले क्वेश्चन में आपको जो थ्री दे रखा है इसमें सिर्फ ये वाला पार्ट आप करेंगे, ये वाला पार्ट मैं क्लास में करा दूँगा। ऑल्दो आप फॉर्मूले में जब पुट करेंगे तो आपको ये वाला पार्ट भी मिल जाएगा, लेकिन ये वाला पार्ट करेंगे 5.3 का। 5.4 भी आपका होमवर्क में है। ये तो मुझे ही कराना होगा। तो आपको दो क्वेश्चन दिया गया, ये पूरा क्वेश्चन होमवर्क में और एक ये पॉइंट होमवर्क में। अगली क्लास के अंदर, नेक्स्ट क्लास जो भी होगी आपकी, उस क्लास में हम 99% मान के चलो कॉन्सेप्ट खत्म कर लेंगे। कितने क्वेश्चन है इसमें देख के बताना एक बार, ज्यादा क्वेश्चन होंगे इसमें, कितने? 22 क्वेश्चन है इसमें। और प्रोग्राम वाले बताओ कितने हैं? तो देखो मेरा कॉन्सेप्ट कराना है, कॉन्सेप्ट कराने के बाद जैसे मार्केट वैल्यू होगा ना, फिर ज्यादा क्वेश्चन आपको होमवर्क में मिल जाएगा, फिर डाउट सेशन ही लेंगे हम, ठीक है।